गौरी खान के जम दिन के मौके पर कई बाते उनसे जुड़ी सामने आएं आज हम आपको गौरी खान की जिंदगी के एक ऐसे राज से वाकिप कराएंगे जिसे खुद उनकी हस्बिन यानी की वालेवूड के केंग खान शाहरुत ने शेयर किया अपने फैंस के बीच शाहरुत ने इंटरव्यू में ये बताया किस तरह से उन्हें अपनी पत्नी को लेकर काफी ज़ादा डर लगया था जब उनके बड़े बेटे आरेयन का जन्म होने वाला था तबकि ये बात है प्रेग्नेंसी की हालत में जब उन्हें हॉस्पिटल में पती होना पड़ा प्रेग्नेंट गौरी खान के फर्स्ट डिलीवरी के दौरान के उस मयानक समय को शाहरु खान सामने लेकर आए जिससे कोई भी पहचान नहीं कपा रहा था यह सच है शाहरुख ने बताया कि वो इतना डर गए थी अपनी पत्नी गौरी खान को लेकर उन्हें लगा कि गौरी खान अब नहीं बचेंगी और डिलीवरी के दौरान की यह बात है यहाँ शाहरुख ने बताया था कि अपनी बहन शेहनास लाला रुक और उनकी इल्निस की वजह से वो काफी डरे हुए थे उसका उन पर बहुत बुरा इसर हुआ इसके बाद उनकी मा और उनकी बहन के लेकर पिता मुहम्मद खान की गुसरने के बाद जब वो कैंसर से परिट थे उनके पिता और वो गुजर गये थे शारुख बहुत अकेले पड़ गये थे 53 साल की उमर में सूपर स्टार शाहरुख खान ने ये बताया था गौरी खान ने जब अपने पहले बेटे को जर्म दिया था उस वक्त उनकी हालत बहुत खराब थी एक्सक्रो स्वेटिंग लेव पेन के कारण उनने बिलकुल लगा कि अब उनकी पतनी नहीं बचेंगी इस कारण हॉस्पिटल में उन्हीं इतना डर लगा कि अब उपनी पतनी को भी खो देंगे और इसलिए वो उन्हें बिमार देखकर खुद को संभाल नहीं पाये थे शारू खालने कहा था कि मैंने उन्हें जब हॉस्पिटल में देखा वो बिलकुल ट्यूब और स्टफ जो इस तरह के होते हैं हॉस्पिटल बाले उन सबसे पूरी तरह से लिप्टी हुए थी वह ज़्यादा वो ठंद से पूरी परिशान थी उप्रेशन थेटर में जब उन्हें सीजेरियन डिलीवरी के लिए ले जाया जा रहा था मुझे लगा वो नहीं बचेंगी और मैंने सोचा भी नहीं था बच्चों के बारे में सिर्फ और सिर्फ मेरे लिए उस वक्त मेरी पतनी थी क्योंकि वो उनकी जिंदगी में पहले आई थी और वो बहुत डर गए थे उन्होंने कहा था कि तुम फ्रीज मत जाना मुझे छोड़ कर शारुक ने ये बात शेर की थी लेकिन जब आरेन का जन्व हुआ और जब उन्होंने अपनी पतनी को देखा उनके दिल को थंड़क मिली और दोनों काफी जादा फिर नेक्ष्ट नाइन निजरूंग से ट्रिप्टिंग रिपोर्ट